YouTube के सभी दर्शकों का इस चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। पिछले बार मैंने आत्मावाद के बारे में बतलाया था। आज मैं मानववाद के बारे में बतलाना चाहूँगा। मानववाद क्या है? जैसा कि कुछ मानव शास्त्रियों का कहना है कि कोई भी वस्तु हो जिसमें जड़ और चेतन हो, उसमें जीवित सत्ता होती है जो अलौकिक होती है। जैसा कि मलेनेशिया में अलौकिक शक्ति को मानववाद कहा जाता है, जिसका तात्पर्य यह है कि कोई भी व्यक्ति अगर युद्ध में जीतता है या हारता है, सफलता प्राप्त करता है या असफलता प्राप्त करता है, तो यह अलौकिक शक्ति के कारण होता है, जिसे मानववाद कहा जाता है। दूसरी बात यह है कि किसी व्यक्ति को ताबीज़ से सही किया जाता है और जीवन में अनेक बाधाएं आती है, उस बाधा को अलौकिक शक्ति के द्वारा सही किया जाता है, ताबीज़ के द्वारा सही किया जाता है। आज देखा जा रहा है कि लोग पूजा पाठ करते हैं जो अलौकिक शक्ति है, और पूजा पाठ करने से हमें शांति मिलती है और हमारी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। इसे ही मानववाद कहा जाता है। कहने का तात्पर्य यह है कि अलौकिक शक्तियां ऐसी होती है जो किसी को सफलता दिलाती है। युद्ध में तलवार अगर हम चलाते हैं तो हमें सफलता होती है, किसी को सफलता नहीं होती है। ये सभी कारण है मानववाद का। और जो अदृश्य शक्तियां हैं और हमारे जीवन को प्रभावित करती है, इसे ही मानववाद कहा जाता है। बहुत बहुत धन्यवाद।